Welcome back to my YouTube channel. Dear friends, आप सभी का स्वागत है और कुछ बढ़िया बेहतरीन सीखेंगे, बात करेंगे। इस वीडियो में बात करने वाला हूँ फेसबुक पर कितने पिक्सल होते हैं, कितने तरीके के पिक्सल होते हैं, उनका क्या प्रयोग होता है, कुछ ऐसी जनरल बात करेंगे और आपकी बहुत बड़ी मदद होने वाली है इस चीज़ में अगर आप बिल्कुल नए हैं फेसबुक एड्स में, Facebook Pixel में और कन्वर्जन में, राइट। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरी स्क्रीन पर आपको फेसबुक एड्स दिख रहा है। थोड़ा माइक चेक कर लेता हूँ, सही माइक यूज़ हो रहा है हमारा। तो मैं ये वाला माइक यूज़ कर रहा हूँ, ये वाला नहीं कर रहा हूँ। मैं इसको यहाँ भी रख सकता हूँ, एक सेकेंड। तो इसको हम यहाँ रख सकते हैं और इसको थोड़ा सा ऊपर कर सकते हैं जिससे सामने से ना बढ़िया आवाज़ आती है। Okay, very good, awesome, thank you. तो आपके सामने यहाँ पर फेसबुक एड्स मैनेजर गाइड, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे गो टू एड्स मैनेजर। इस तरीके से हम फेसबुक एड्स मैनेजर की दुनिया में एंट्री कर जाते हैं और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे अपने अकाउंट्स पर, फेसबुक एड अकाउंट पर। और एक फेसबुक एड अकाउंट के अंदर कितने भी फेसबुक पेजेस से ऐड चलाए जा सकते हैं और बहुत कुछ किया जा सकता है। तो ये है हमारा एड्स मैनेजर की दुनिया और ये कैंपेन्स हैं, कैंपेन्स के अंदर एड सेट्स हैं, एड सेट्स के अंदर एड्स हैं, राइट। तो मैं आपको डायरेक्ट ही दिखा दे रहा हूँ, काफ़ी मदद होने वाली है आपकी। और लेफ़्ट साइड में अब क्योंकि फेसबुक है, सॉफ्टवेयर है एक तरीके से, तो लेआउट है इसका चेंज होता रहता है। तो यहाँ पर टूल्स हैं, ऑल टूल्स, ऑल टूल्स पे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है एक इवेंट्स मैनेजर। इवेंट्स मैनेजर हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में पिक्सेल और पिक्सेल से रिलेटेड कुछ चीज़ों की। तो जो पिक्सेल है वो इवेंट्स मैनेजर में मिलता है। हाँ, नहीं तो आप पूछोगे भाई सारी चीज़ें छोड़ के आप इवेंट्स मैनेजर में ही क्यों गए, तो इवेंट्स मैनेजर में चले गए हम लोग, ओके, क्योंकि हम पिक्सेल की बात कर रहे हैं। इवेंट्स मैनेजर के जब अंदर आप आ जाते हैं, राइट, तो यहाँ पर लेफ्ट साइड पे आपको मिलता है एक ओवरव्यू। ओवरव्यू के पेज पर हम हैं यहाँ पे, ये ओवरव्यू है। पेज व्यू 28 दिन में इकतालीस हज़ार पेज देखे गए हैं मेरे इस फेक Facebook Pixel से, यानी एक हज़ार से ज़्यादा लोग मेरी वेबसाइट पर आते हैं इस पिक्सेल के माध्यम से। 5500 लोगों ने जो है last received one hour ago content देखा है, कुछ ऐसे है। 5300 लीड्स की बात हो रही है इस पिक्सेल से। और भी पिक्सेल हैं वो ज़्यादा काम नहीं कर रहे हैं इस फेसबुक अकाउंट में, ठीक है। तो ये हुआ हमारा ओवरव्यू। अब चलते हैं हम डेटा सोर्सेज के ऊपर। डेटा सोर्सेज हिंदी में समझ लें तो डेटा के स्रोत, और भी समझ लें तो डेटा आ कहाँ से रहा है।
यहाँ पे देखिए बारह वेबसाइट है जहाँ से डेटा आ रहा है। राइट हैंड साइड पे देखिए एक पिक्सेल है। पिक्सेल होता क्या है? जैसे गूगल एनालिटिक्स होता है, गूगल एनालिटिक्स एक सर्विस है, वो क्या करती है? आपकी वेबसाइट का ट्रैफिक ट्रैक करती है। ऐसे ही पिक्सेल फेसबुक Meta की एक सर्विस है, Facebook Pixel, Google Analytics. Pixel आपकी वेबसाइट का डेटा ट्रैक करता है, ट्रैफिक ट्रैक करता है, एक्टिविटीज ट्रैक करता है। That's it. Pixel is a service like Google Analytics. Okay, clear है? तो पिक्सेल एक सेवा है गूगल फेसबुक की तरफ से, पिक्सेल एक सेवा है फेसबुक की तरफ से। उस पिक्सेल ट्रैकिंग कोड को आप अपनी वेबसाइट पर डाल देते हैं तो आपकी वेबसाइट का ट्रैफिक जो है ट्रैक होने लगता है कि किस दिन कितना ट्रैफिक आया आपकी वेबसाइट पर, राइट? इस तरीके से। अब आपकी वेबसाइट पर तरह तरह के पेज होते हैं, home page, about us page, contact us page, store page, blog page, thank you page, landing page, blah blah blah, right. अब उन पेजेस को भी आप अलग अलग ट्रैक करना चाहते हो कि बंदा किस पेज पर गया, किस पेज पर गया, किस पेज पर गया, उनको ट्रैक करना चाहते हो तो उनको बोलते हैं ट्रैफिक ट्रैकिंग। नॉर्मली ये देखिए पेज व्यू इकतालीस हज़ार दो सौ, व्यू कंटेंट पचपन सौ, लीड पाँच हज़ार तीन सौ, एड टू कार्ट सत्तावन लोगों ने किया है, इनिशिएट चेकआउट थर्टी फोर लोगों ने इनिशिएट चेकआउट किया है, पेमेंट इन्फो सत्ताईस लोगों ने दी है, लिंक क्लिक उन्नीस ने किया है, ट्रायल उन्नीस ने शुरू किया है, परचेज छः लोगों ने किया है, राइट। तो ये है हमारी ऑनलाइन पिक्सेल का पूरा स्थिति। आप अपने डेटा सोर्सेज में आ जाइए और यहाँ जाके देख लीजिए आपकी परफॉर्मेंस क्या है। पिछले अट्ठाईस दिन में छः लोगों ने आपसे ऑनलाइन खरीदारी की है, दैट्स इट, राइट. तो ये कच्चा चिट्ठा आपके सामने आ गया, मेरा भी कच्चा चिट्ठा आ गया। तो बहुत ही सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन आप देख पा रहे हो यहाँ पे। तो ये ट्रैक हो रहा है। अब इसके नीचे डेटा सोर्सेज के नीचे है कस्टम कन्वर्जन। कस्टम कन्वर्जन का मतलब समझिए कि हम खास उद्देश्य के लिए ट्रैक कर रहे हैं, खास उद्देश्य के लिए, for a very specific purpose. अब आपका पर्पस समझ आता हूं। बंदा आपकी वेबसाइट पर आया, आपके लैंडिंग पेज पर आया, उसने जो आप चाहते थे वो काम किया, और जो आप चाहते थे वो काम किया, तो आपको पता कैसे चलेगा? तो क्या करते हैं आप, बंदा आपके एक पेज पे आता है, आप कहते हैं हम ये चाहते हैं बंदा ये करे, अपना नाम, ईमेल आईडी भरे, और जैसे ही ये काम ख़त्म कर ले तो फिर वो यहाँ पहुँच जाए इस पर्टिकुलर पेज पर, और जब वो यहाँ पहुँच जाए तो हमें समझ जाएंगे कि उसने अपना नाम, ईमेल आईडी दे दिया है, तो यानी वो कन्वर्ट हो गया है, यानी उसने हमें, हमारी लीड बन गया है। वो पहले वो क्या था, वेबसाइट का विजिटर, अब वो कन्वर्ट हो गया है लीड में, तो कन्वर्जन हो गया है उसका। लीड कन्वर्ट, लीड कभी-कभी पेमेंट करके कस्टमर में कन्वर्ट हो जाती है, तो फिर से कन्वर्जन हो जाता है। कन्वर्ज, कन्वर्जन का मतलब है कि उसकी स्थिति बदली, आपका जो सेल्स फनल है उसके अंदर वेबसाइट विजिटर की स्थिति बदली। पहली स्थिति क्या होती है, विजिटर। दूसरी स्थिति क्या हो सकती है, लीड। तीसरी स्थिति क्या हो सकती है, पेड कस्टमर। पेड कस्टमर के बाद की स्थिति हो सकती है अपसेल, डाउन सेल, राइट। तो वो कन्वर्ट होता रहता है, होता रहता है। तो हो सकते हैं तरह तरह के कन्वर्जन्स आपकी वेबसाइट पर हो सकते हैं। अब एक कन्वर्जन मेरी वेबसाइट पर लगा हुआ है S M M course. S M M course का मतलब क्या है कि लैंडिंग पेज कुछ अलग है। लैंडिंग पेज पर जाएगा बंदा, वहाँ कोर्स खरीदेगा, जब वो कोर्स खरीद लेगा तो एक नए पेज पर पहुंचेगा। वो कौन सा पेज होगा जहाँ से वो कोर्स को अटेंड करेगा, और वो उसके यू आर एल का पार्ट यहाँ पर दिया गया है, ये ये पार्ट यहाँ दिया गया है। तो जब हम क्रिएट कस्टम कन्वर्जन करते हैं तो यहाँ पर हम यू आर एल का पार्ट देते हैं कि ये वाला यू आर एल या फिर पर्टिकुलरली यू आर एल के अंदर ये कंटेंट्स होना चाहिए, ये वाली चीज़ कंटेन होनी चाहिए। तो मैंने लिखा है कि ये वाला कोड और टेक, इसका मतलब है कि एस एम एम कोर्स जिसने खरीद लिया है वही यहाँ तक पहुँच सकता है बस। तो वो हमारा पेड स्टूडेंट बन चुका है, तो वो एक्टिव है, राइट। तो 19 लोग, 1600 लोग जो एक्टिव कोर्सेज लिए बैठे हैं, 18,800 लोग जो सी बी एस में कन्वर्ट हुए हैं, विजिटर हैं, ये विजिटर हैं, ये पेड कस्टमर हैं, 1000 लोग जो वेबिनार के लिए रजिस्टर्ड हैं, 4300 लोग जो डिजिटल करियर ब्लूप्रिंट अटेंड कर रहे हैं, अटेंड कर रहे हैं, राइट। चेकआउट 45 लोग चेकआउट कर चुके हैं। लाइव मास्टर क्लास 101 लोग हैं लाइव मास्टर क्लास। ये सब कन्वर्जन्स को ट्रैक किया हुआ है। ये हैं डिफरेंट कन्वर्जन्स। मार्केट में ज़्यादातर कोचेस को मैंने देखा है जो आजकल India लेवल के नेशनल कोच बने बैठे हैं, वो गलत शब्द का प्रयोग करते हैं। मैं ये गलत नहीं करते वो, बट राइट वोकेबलरी यूज़ नहीं करते। वो कहते हैं आपके वेबसाइट पर 3 पिक्सेल होने चाहिए इंस्टॉल, 3 पिक्सेल नहीं होते। दूसरी बात, इंस्टॉल नहीं होते। दोनों ही चीज़ें गलत हैं। पिक्सेल हमेशा एक होता है और कन्वर्जेंस ट्रैकिंग कॉन्फ़िगर होती है।
सिर्फ उसको बताया जाता है कि इसको ट्रैक कर लो, किसको, फेसबुक को। और वेबसाइट पर तो सिर्फ एक बार हमें अपना जो पिक्सल कोड है वो कॉन्फ़िगर करना होता है, जिसे साधारण भाषा में आप इंस्टॉल कह सकते हैं। तो साधारण आदमी अगर इंस्टॉल कहेगा तो मान लूँगा मैं, बट अगर कोई बड़ा कोच कहेगा जो लाखों करोड़ों रुपए कमा चुका है तो फिर थोड़ा अजीब लगता है, राइट। चलिए कोई बात नहीं। तो इसको हम बोलते हैं पिक्सेल, जो गूगल एनालिटिक्स की तरह आपकी वेबसाइट पर एक बार कॉन्फ़िगर किया जाता है और वो आपके सारे वेबसाइट ट्रैफिक को ट्रैक करता है। और फिर हम उसको बोलते हैं कि कस्टम कन्वर्जन, इस चीज़ को भी ट्रैक करो भाई, इस चीज़ को भी ट्रैक करो भाई, इस चीज़ को भी ट्रैक करो। तो कस्टम कन्वर्जन गूगल में भी होते हैं और फेसबुक में भी होते हैं, और वो ट्रैक करते हैं कि कहाँ से ट्रैफिक आया, कितने लोगों ने ये एक्शन लिया पर्टिकुलर और कितने लोग वहाँ पहुँचे। That is called custom conversion. I hope आपको इस वीडियो से पिक्सेल और कस्टम कन्वर्जन का फ़र्क समझ में आया होगा, बिल्कुल आया होगा। और अगर नहीं आया तो कमेंट करें, मैं दोबारा वीडियो बनाऊंगा और साधारण भाषा में, तो शायद तब आपको समझ में आ जाएगा। कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी, समझ में आई, अच्छी लगी तो लाइक भी करें और शेयर भी करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ। और आपको लग रहा है कि नहीं अभी कुछ संभावना है और एक्सप्लेनेशन की, तो वो कमेंट करके मुझे बताएं, मैं एक और वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा और ईजी तरीके से और ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड वे में, क्योंकि सिंपल सा टॉपिक था, सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाली बात थी, तो मैंने इसको समझाने की कोशिश की। That's all, thank you very much. मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।